आप देख रहें EGK Spend का ओफिसियल चैनल और आज के इस वीडियो में बात करेंगे debit card credit card new rule जो है एक अक्टूबर से लागू हो जाएगा debit card credit card user के लिए एक अक्टूबर से tokenization system चालू होने वाला है तो क्या है ये नियम इस वीडियो में जानेंगे अभी तक अगर आपने EGK Spend चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आपके लिए ऐसे ही तमाम जनकारी लेके आते रहते हैं debit card, credit card user के लिए नियम में बदलाब होने वाला है तो क्या नियम बदलाब होने वाला है पहले हम लोग जान लेते हैं जब भी हम लोग कोई transaction करते हैं चाहे वो debit card या credit card से तो वहाँ पे आपको कई सारे detail देने होते हैं जैसे जब भी आपको ही transaction करते हैं अपने debit card credit card का उपियोग करते हैं तो 16 digit का आपको जो है card number, CCB number, one time password, pin जैसे अधारित ये जनकारी आपको देना पड़ता है तभी एक सफल transaction हो पाता है लेकिन ये tokenization system आजाने के से वस्तविक card विबरन को एक token के रूप में बदल दिया जाएगा जो की unique code में बदल दिया जाएगा